हैलो एब्रिवर्ण हैपी धंतेरश धंतेरस की बहुत बहुत सुपकामनाएं आप सभी को आप सभी भी मुझे जरूर सुपकामनाएं दीजेगा कॉमेंट करके तो आज बना रहे हूं चकली क्योंकि दिवाली तो धंतेरस के दो दिन बात होती है तो सभी के घर में कुछ करना रहाता है, बस मार्केट से खरीद के लाओ और बनाना स्टार्ट कर दो, 140 रुपया, 140 रुपीस के आधा किलो का यह पैकेट मीला, रामबंधु का यह पैकेट है, तो इसको लाए फूंट से खरीद के और गरम पानी में गूत सकते हैं, या आप मैं जीस तरीके पानी को एक साथ गरम करके और करम होने दूब हैं और पूरा आधा किलो को ड्रकट में डाल तो लेकिन एतना पानी यहां पे कम पढ़ गया पानी मुझे और ज्यादा मिलाना पड़ा क्योंकि देखे मैं इतना पानी डाली हुआ तो ऐसा लग रहा है कि अच्छे से आटा नहीं गुथा था तो यहां पर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब अच्छे से मिक्स तो हो गया लेकिन जैसा चकली के आटा चाहिए तो उ देंगे क्योंकि अच्छे से भी थोड़ा आटा मुलायम होता है तो आप इसको मुंग दाल वेगरा से भी बनता है मैदे से भी बनता है वेसें से हर तरह बनता है लेकिन मुझे इस पर इतना टाइम नहीं मिला तो मैं डिरेक्ट मार्केट से खरिद के लाई और बना रही अगर पर प्री टाइप रहोंगी तो यहां पर थोड़ा सा लग रहा था तो मैं थोड़ा पानी डाल के गुदने की कोशिच की थोड़ा सहाथ में तेल लगा कर और बहुत ज्यादा गरम ता है तो थोड़ा थोड़ा करके मैं यहां पर आठा गूत रही थी कि अच्छे से अच्छे से क्लम मुलायम सॉफ्ट हो और इसको गरम ही गुतना पड़ता है अगर आपको आटे अच्छे से अगर नहीं गुतते हैं तो और भी गरम पाली डालके आटे को अच्छे से गुत लिजें और यह है चकली बनाने वाली मसीन चकली बनानी की मसीन बहुत तरह के मिलती है तो मेरे पास इस तरह का था यह बहुत पुराना है तो अभी तो और भी अच्छे अच्छे आने लगें पीदल के भी रहते हैं तो आप अपने अनुसार जैसे भी लेना होगा ले लीजिएगा आनलाइन भी यह मिलता है चकली पसीन से अगर आनलाइन पे आप सर्च करिएगा तो वहाँ मिल जाएगा तो इसमें अच्छे से तेल लगाना है अप रस की सहाथा से लगा सकते हैं मैं तो ऐसे उंगली से लगा दी क्योंकि पर एक और बरतन जादा हो जाता है मरस दोना बढ़ता कभी-कभी ऐसा लगता है कि बहुत फिस्टिवल में इतना जादा काम हो जाता है कि लगता है हर काम सौटकुट में करें लेकिन काम बढ़ते ही जाता है तो इस तरह से उसमें जितने भी आटे थे अच्छे से गुत के और इसको कस देना है और अपने चलेवी की जैसा चकली बनाना स्टार्ट करना है बहुत सारे इसमें प्लेड दिये थे लेकिन चकली के जो डिजाइन होती है ऐसे ही होते है वाकि सेयो वेगरा का भी था हर चीज डाली हूँ जितना भी बनाई हूँ बाकि लाइब वीडियो है तो आप मेरे चैनल पर आके लाइब सारे चीज़ देखिए अनमकीन से ओ वेगरा शाब हो तो यह चकली हो गया तयार अब इसको ना तेल में तल देना है लो फ्लेम में बिल्कुल ही लो फ्लेम पे तलिएगा हाइव लेम नहीं कर आप अप योह चालआं अप देना तो हमेशा अप रहर पशुरु सध्यान रखे कि लो फ्लेम पर ही करना है वह पहूत ही सॉप बनके तयार था रहनृत हुआ कि मार्केट से खरीद के तो कभी नहीं लाई हूँ पर कि धर से परशाद में आ जाता है तो मार्केट वाला कितना हाड हाड लगता है लेकिन आप अगर इसको लाके घर पे बनाते हैं तो हम सौप्ट सौप्ट तयार होगा गुर्खुरा पर एक तब क्रिस्पी तो बहुत अच्छा बनक तयार हुआ था मेरी वेटी को तो बहुत जादा पसंद आया और बा मुझे कुछ बनाना हो या नहीं बनाना आए तो मैं आप लोग से पुछ कर जरूर बनाओं बनाओंगी और अपने बारे में बताईएगा कि क्या क्या करते है क्या तो हो गया यह चकली बनके रेडी बस अब इसको खा लेना है और थोड़ा ज्यादा लगता है देखिए पाओ ऐसा आता है असी रुपे पाओ मिलता है चकली है